नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत छः हज़ार की जगह अब बारह हज़ार रुपये। किसानों की आय को दोगुनी करने के लिए सरकार कई योजनाएं चला रही है, जिसमें से एक पीएम किसान सम्मान निधि योजना। बता दें, इस योजना के तहत सरकार किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये देती है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट की माने तो मोदी सरकार किसानों को मिलने वाली इस सुविधा को डबल करने का विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये की जगह बारह हज़ार रुपये तीन किस्तों में मिल सकते हैं। बता दें, पीएम किसान योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो फटाफट उसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा। झारखंड में मानसून सक्रिय है। राज्य के कई इलाकों में पिछले 24 घंटे में अच्छी बारिश हुई है। मौसम केंद्र के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार अगले पाँच से छः दिनों तक झारखंड में अच्छी बारिश होगी। बता दें, उनतीस अगस्त को राज्य के कई इलाकों में भारी बारिश भी हो सकती है। उनतीस अगस्त को राजधानी में बादल छाए रहेंगे। वहीं तीस और इकतीस अगस्त को भी कई इलाकों में एक बार मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। झारखंड में पहली से बारहवीं तक के सिलेबस में 25 प्रतिशत कटौती की मंजूरी। पहली से बारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में पच्चीस फीसदी कटौती के प्रस्ताव पर सहमति बन गई है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में शनिवार को इस पर मुहर लगाई गई। बता दें, इसमें सभी विषयों से पच्चीस पच्चीस फीसदी पाठ्यक्रम में कटौती की सहमति दी गई है। साथ ही अंग्रेजी समेत वैसे विषय जिसमें कठिन अध्ययन है और उसे नहीं पढ़ने से नुकसान नहीं है तो उन्हें भी संशोधित सिलेबस से हटाने को कहा गया है। वहीं बैठक में नौवीं से बारहवीं की छमाही और वार्षिक परीक्षा झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से लेने पर भी मुहर लगाई गई। झारखंड में दस हजार करोड़ का होगा निवेश, डेढ़ लाख रोजगार की उम्मीद। निवेशकों को आकर्षित करने के लिए झारखंड सरकार द्वारा नई दिल्ली में आयोजित इन्वेस्टर समिट अपने उद्देश्यों में सफल रहा। बता दें, दो दिवसीय इन्वेस्टर समिट में औद्योगिक समूहों ने राज्य सरकार के साथ करीब दस हजार करोड़ के निवेश समझौते पर हस्ताक्षर किए। इन करारों के धरातल पर उतारने से राज्य में करीब डेढ़ लाख रोजगार का सृजन होगा। इसमें पैंतीस प्रतिशत लोग अपेक्षाकृत पिछड़ने माने जाने वाले अनुसूचित जनजाति और जाति वर्ग के होंगे। बता दें, नई दिल्ली में आयोजित इन्वेस्टर समिट के दूसरे दिन शनिवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren की उपस्थिति में निवेशकों ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए। झारखंड में प्राथमिक शिक्षकों को मिलेगी प्रोन्नति। झारखंड के प्राथमिक शिक्षकों को पिछले प्रभाव से ग्रेड तीन, ग्रेड चार तथा ग्रेड सात में प्रोन्नति मिलेगी। इसके तहत शिक्षकों को निर्धारित अवधि तक सेवा पूरी करने पर आरक्षण रोस्टर के अनुसार पद की उपलब्धता की तिथि से प्रोन्नति दी जाएगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने झारखंड उच्च न्यायालय के आदेश तथा महाधिवक्ता के परामर्श पर इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। जानकारों के अनुसार इस निर्णय से शिक्षकों को अग्रेतर ग्रेडों में शीघ्र प्रोन्नति मिल सकेगी, जिससे प्रधानाध्यापकों के रिक्त पद भी भर जाएंगे।
झारखंड पुलिस ने अपराधियों का बायोडाटा के लिए बनाया खास software. Interoperable criminal justice system व कोर्ट प्रोसेस मैनेजमेंट सिस्टम के आ जाने से अब पुलिस के पास अपराधियों का रिकॉर्ड फिंगर टिप्स पर होगा। बता दें, इस तकनीक से पुलिस अधिकारियों को कोर्ट का चक्कर व विभिन्न राज्यों में दौड़ने से निजात मिलेगा। इसके लिए पुलिस जिला मुख्यालय को मेल करेगी, जिसके बाद वहां से उन्हें पासवर्ड मिलेगा। बता दें, पासवर्ड से जब सॉफ्टवेयर को खोला जाएगा तब पुलिस अधिकारी कंप्यूटर पर बैठे पूरे देश के अपराधियों का रिकॉर्ड देख पाएंगे। झारखंड की तान्या सिन्हा ने जीता मिस ग्लोबल इंडिया का खिताब। झारखंड की तान्या सिन्हा ने मिस ग्लोबल इंडिया का खिताब जीत लिया है। बता दें, मिस अर्थ इंडिया 2018 निशी भारद्वाज ने तान्या को ताज पहनाया। तान्या ने हरियाणा के गुरुग्राम में आयोजित ग्लेमानंद सुपर मॉडल कॉन्टेस्ट में यह ब्यूटी खिताब अपने नाम किया। बता दें, तान्या अब मिस ग्लोबल इंटरनेशनल 2022 में देश का प्रतिनिधित्व करेगी। भुरकुंडा स्थित श्री अग्रसेन स्कूल की प्राचार्या नीलकमल सिन्हा की पुत्री तान्या सिन्हा ने उक्त कॉन्टेस्ट में झारखंड के प्रसिद्धि छऊ डांस को शोकेस किया है। झारखंड शिक्षा मंत्री की तबीयत बिगड़ी, सात घंटे बाद अस्पताल से मिली छुट्टी। कोरोना से जंग जीतने के करीब नौ महीने बाद मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत अचानक खराब हो गई। बता दें, उन्हें शनिवार को दिन के 12 बजे के आसपास मेदांत अस्पताल में भर्ती कराया गया। उन्हें सुबह में अचानक दस्त और उल्टी होने लगी। इसके बाद उन्हें तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। यहां उन्हें बेहतर इलाज के लिए आईसीयू में रखा गया और शाम करीब सात बजे उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। बता दें, छुट्टी मिलने के बाद वे रांची स्थित अपने आवास लौट आए हैं। झारखंड हाई कोर्ट के अधिवक्ता करेंगे आंदोलन। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करने वाले वकीलों को ही हाई कोर्ट का जज नियुक्त करने के सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रस्ताव और नए हाई कोर्ट परिसर में वकीलों के लिए पर्याप्त चैम्बर की व्यवस्था नहीं किए जाने पर झारखंड हाई कोर्ट के अधिवक्ता आंदोलन शुरू करेंगे। बता दें, इसके लिए हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन ने दो सितंबर को सभी सदस्यों की आम बैठक बुलाई है। यह वर्चुअल बैठक शाम छः बजे होगी। झारखंड में चौदह नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ बयालीस है। भारत में पैंतालीस हज़ार पचास नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बासठ हज़ार चार सौ चौबीस है। मानसून सत्र को लेकर दो को झामुमो कांग्रेस राजद की बैठक। झारखंड सरकार ने झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर तैयारी तेज कर दी है। इस क्रम में दो सितंबर को झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के विधायकों की संयुक्त बैठक मुख्यमंत्री Hemant Soren के आवास पर होगी। बैठक में विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर रणनीति बनेगी। बता दें, झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव विनोद पांडे ने इस संबंध में जानकारी दी है।
झारखंड सरकार ने डालमिया, टाटा स्टील और आधुनिक ग्रुप के साथ किया समझौता। झारखंड सरकार की ओर से नई दिल्ली स्थित होटल ताज में आयोजित दो दिवसीय इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन किया गया। शनिवार को कार्यक्रम के दूसरे दिन विभिन्न कंपनियों के प्रतिनिधियों एवं झारखंड सरकार के बीच एमओयू हुआ। इसके तहत सबसे पहले डालमिया समूह के साथ झारखंड सरकार का एमओयू हुआ। इसके तहत समूह बोकारो में सीमेंट का कारखाना लगेगा। बता दें, एक सोलर पावर प्लांट की स्थापना होगी। राज्य में डालमिया समूह कुल सात सौ अंठावन करोड़ का निवेश करेगा। कांग्रेस के नए अध्यक्ष राजेश ठाकुर पहुंचे रांची। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के नए अध्यक्ष राजेश ठाकुर शनिवार की दोपहर करीब पौने दो बजे नई दिल्ली से रांची एयरपोर्ट पहुंचे, जहां उनका ढोल नगाड़ों के साथ जोरदार स्वागत किया गया। उनके साथ सभी चार कार्यकारी अध्यक्ष गीता कोड़ा, बंधु तिर्की, जलेश्वर महतो और शाहजादा अनवर भी आए। बता दें, एयरपोर्ट पर मंत्री बादल पत्रलेख ने इन नेताओं की अगुवाई की। देवघर हवाई अड्डे की सुरक्षा में तैनात होंगे 136 जवान। देवघर हवाई अड्डे की सुरक्षा में शनिवार को 136 अधिकारी जवान तैनात हो जाएंगे। इससे संबंधित आदेश पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला के एसएसपी, एसपी को दे दिया है। बता दें, इन अधिकारी जवानों में दो पुलिस निरीक्षक, सात दरोगा, सत्रह एएसआई, सोलह हवलदार व चौरानवे जवान शामिल किए गए हैं, जो विभिन्न जिलों से अगले आदेश तक के लिए देवघर एयरपोर्ट की सुरक्षा में तैनात होंगे। गैर अनुसूचित जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति नहीं किए जाने पर झारखंड हाईकोर्ट ने नाराजगी जताई है। बता दें, अदालत ने कहा है कि सरकार की ओर से इस पर अभी तक निर्णय नहीं लेना दुर्भाग्यपूर्ण है। अदालत ने सरकार को 10 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के साथ अदालत में अपना पक्ष रखने का निर्देश दिया है। एक अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने यह निर्देश दिया। इस संबंध में ओम कपूर ने अवमानना याचिका दायर की है। धन्यवाद।